Welcome to my channel. तो आज उर्दू पेपर प्रेजेंटेशन आपने किस तरीके से पेपर को जो प्रेजेंट करना है वो तरीका आपको समझाया जाएगा। आपने कितना कितना पेपर के अंदर लिखना है वो सारी आपको जो डिटेल है वो इस वीडियो में समझाई जाएगी। सबसे पहले हम पेपर को कैसे प्रेजेंट करना है उसका तरीका बताते हैं। सबसे पहले अगर आप देखें तो उर्दू लिखा हुआ है, ये जो उर्दू लिखा हुआ है इसको आपने बिल्कुल सेंटर में लिखना है। फिर इंशाइया तर्ज़ हिस्सा अव्वल सवाल नंबर दो, जो सर्कल है वो सेंटर में, इंशाइया तर्ज़ भी सेंटर में करेंगे आप। हिस्सा अव्वल लिखने के बाद साइडों पे आपने दो ब्रैकेट्स लगानी है। उसके बाद सवाल नंबर दो, फिर मुख्तसर सवाल, ये भी ये बिल्कुल दरमियान में भी लिख सकते हैं आप, इसको साइड पे भी लिख सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर, आपने वो क्वेश्चन लिखना है या उसका नंबर दें, और ये नंबर बिल्कुल आपका दरमियान में होना चाहिए, सेंटर में। जो भी क्वेश्चन आप लिखेंगे उसका आंसर प्रॉपर, और जैसे ही वो आंसर ख़त्म होगा उसके बाद बिल्कुल छोटी सी एक लाइन लगाएं, उसके बाद फिर क्वेश्चन नंबर दूसरे का नंबर लिखें, वो आंसर देने के बाद फिर आप एंड पे लाइन लगाएं। जैसे ये क्वेश्चन आपका शॉर्ट क्वेश्चन वाला जो पोर्शन है ये एंड होता है, उसके बाद फिर आपने उससे नेक्स्ट जो शॉर्ट क्वेश्चन है या जो भी आपका क्वेश्चन है उसकी तरफ आपने चले जाना है। फिर क्वेश्चन नंबर जो भी क्वेश्चन है, फ़र्ज़ करो कि आपका खुलासा का क्वेश्चन है, अब खुलासा सवाल नंबर उसका लिखें, सबक का खुलासा लिखें, सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम, फिर आगे खुलासे की हेडिंग दे, और खुलासे की हेडिंग देने के बाद आपने उसको लिखना कितना है, और लिखते हुए आपने एक पैराग्राफिंग किया करें। पैराग्राफिंग करने का फ़ायदा ये होता है कि आपके उस उर्दू के सब्जेक्ट में स्पेशली जो नंबर बच्चों के कम आते हैं, पैराग्राफिंग से आपका लिखा हुआ खूबसूरत लगता है और आप मैक्सिमम जो मार्क्स हैं वो गेन कर सकते हैं। अब जो खुलासा है वो आपने लिखना कितना है, तो खुलासा लिखने के लिए दो सफ़ात कम अज़ कम होने चाहिए। तो कम अज़ कम आपके पास खुलासा के पास होने चाहिए ताकि आप उसको अच्छे तरीके से मैनेज कर सकें, और इसके अंदर आपने जो पैराग्राफिंग है उसको लाज़मन इस्तेमाल करने, जितनी पैराग्राफिंग ज़्यादा करेंगे उसका उतना ही आपको बेनिफिट होगा। फिर हम आगे बढ़ते हैं तो मग़ज़ ख़याल नज़म का उन्वान, मग़ज़ ख़याल या खुलासा होता है, शायर का नाम लिखना होता है। उसके बाद आपने जो मग़ज़ ख़याल अगर लिखना है तो खुलासा छः से सात लाइनों का होना चाहिए। उसके बाद जो मग़ज़ ख़याल है वो चार से पाँच, क्योंकि इनके नंबर पाँच पाँच होते हैं। और ट्राई करना है कि ये विद इन फाइव मिनट्स आपका ये मैनेज होना चाहिए। और जो ऊपर वाले ये शार्ट क्वेश्चंस हैं ये दस मिनट मैक्सिमम, इससे ज़्यादा टाइम नहीं इसमें लगना चाहिए। उसके बाद जो ख़ुलासा है इसमें तकरीबन तकरीबन पंद्रह मिनट आप लगा सकते हैं, इससे ज़्यादा की कोई गुंजाइश नहीं है। उसके बाद जो सवाल आता है तशरीह वाला, हवाला इकतबास की तशरीह करनी होती है, उसके बाद हवाला मतन उसमें लिखना होता है, ये बोल्ड में लिखना है, सबक का उनवान, ये भी मार्कर से, मुसन्निफ़ का नाम, ख़त कशीदा, हल लुग़त या ख़त कशीदा अल्फाज के मानी, वो साइडों पे दरमियान में लाइन लगा के इधर अल्फाज लिख देने हैं, इधर उसके मानी। उसके बाद दी जो भी उसने हमें लाइनें दी होंगी, उन दी गई लाइन्स को हमने तीन गुना बढ़ा देना है। इस तरह हमारा ये पोर्शन भी क्या हो जाता है, मुकम्मल हो जाता है। उसके बाद हमारा एक सवाल आता है, ख़त या दरख्वास्त लिखें। तो ख़त या दरख्वास्त लिखने के लिए जो उसके तरीक़ाकार है, सबसे टॉप पे बखिदमत जनाब सदर मुअल्लिम या हेड मास्टर या head mister government high school अलिफ बे जीम, उसका आपने स्कूल का जो नेम है जहाँ पे आप पढ़ रहे हैं जो भी है वो आपने नेम मेंशन नहीं करना, बोर्ड की स्कीम के अकॉर्डिंग नेम मेंशन नहीं की जाती। उसके बाद बखिदमत जनाब हेल्थ ऑफिसर ज़िला अलिफ बे जीम, बखिदमत जनाब पोस्ट मास्टर ज़िला, वो ख़त ऊपर ख़त में या दरख्वास्त में लिखा होता है कि उसके बाद उनवान दरख्वास्त बराए रुखसत बवजह ज़रूरी काम या इस तरह का जो भी उनवान बनता है। उसके बाद जनाब आली जनाब आलिया, उसके बाद ये अपने वन वाली लगाना है हाइफन, मतलब ऐसे करके मार्क्स ऑफ एक्सप्लेनेशन। उसके बाद आपने मुअद्दबाना गुजारिश है, जहाँ ये बिल्कुल फर्स्ट जैसे लाइन कॉलम लगा होता है ना उसके बिल्कुल थोड़ी जगह छोड़ के आपने लिखना है मुअद्दबाना गुजारिश है। उसके बाद एन नवाजिश, एन नवाजिश के बाद आपने दरख्वास्त, जब जो भी इसका पैटर्न है वो मुकम्मल लिखने के बाद एन मश होगी। उसके बाद दरख्वास्त गुजार, ये बिल्कुल लेफ़्ट एंड पे आना चाहिए। आपका शागिर्द अलिफ बे जीम तो ऊपर हो चुका होगा, दाल रे सीन, फिर रोल नंबर, फिर जमात और तारीख़। जहाँ पे आपका ये आपका शागिर्द होगा उसके बिल्कुल लाइन में सामने राइट हैंड पे आपने उसकी जो तारीख़ है, कोई भी डेट आप ऐड कर सकते हैं। फिर सवाल नंबर आगे ख़त का आएगा, उस, उस ख़त लिखने का पैटर्न ये है कि इम्तिहानी मरकज़, तारीख़ लिखें यकम मार्च या जो भी डेट है, उसके बाद दो हज़ार चौबीस है, पच्चीस जो भी लिखने, मोहतरम अब्बा जान। इसके बाद मार्क्स ऑफ एक्सप्लेनेशन जो हाइफन वाला लगा, उसके बाद अस्सलाम वालेकुम के बाद भी आपने मार्क्स ऑफ एक्सप्लेनेशन लगाना है। इसके बाद अर्ज़ है कि, तो ये लिखने के बाद बिल्कुल इसके बिल्कुल बॉटम में, बिल्कुल बॉटम पे जाके यहाँ से आपने शुरू करना है, अर्ज़ है कि या अर्ज़ किया कि। उसके बाद फिर आपने पूरा उसका स्केच लिखने के बाद घर वालों को सलाम, आपका बेटा दाल रे सीन या जो भी आपने लिखना है वो आप लिखेंगे। उसके बाद अशआर की तशरीह, इस पर कम अज़ कम ये जो पिछला क्वेश्चन है ख़त या ख़ुलासा, ख़त या कहानी, वो जो दरख्वास्त है, इसको लिखते हुए कम अज़ कम आपके पास दस से पंद्रह मिनट होने चाहिए। दस मिनट मैक्सिमम दस मिनट रखें, ताकि बाकी जो तशरीह होती है अशआर की तशरीह वो बहुत लेंथी होती है और इस पर थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है। इसको लिखते हुए आपने कुछ चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना है।
सवाल नंबर जो भी आपका होगा वो उसके अकॉर्डिंग, बोर्ड के पेपर के अकॉर्डिंग आपने वो सवाल नंबर लिखना है। अशआर की तशरीह, हिस्सा नज़म, गज़ल, उसके बाद हवाला शेर, नज़म का नाम, शायर का नाम लिखें, उसके बाद मफ़हूम डेढ़ से दो लाइनें। उसके बाद आप तशरीह लिखनी है, तशरीह एक मिसरा का चार गुना कर देना है। तकरीबन ये सात से आठ जो लाइन्स हैं वो बनेंगी, क्योंकि जो मिसरा लिखा होता है वैसे अगर हम उसको वैसे लिखेंगे एक लाइन को तो हमारी उस हिसाब से जो लिखेंगे ख़ुद तो चार से पाँच लाइन ईज़िली बन जाती हैं। इसलिए उसको हमने आठ से नौ जो लाइन्स हैं वो करना है और ये पाँच हमने अशार की तशरीह करनी है। तो तकरीबन तकरीबन आधे घंटे से पहले पहले हमने इस तशरीह को मैनेज करना है ताकि हम जो बाकी हमारा क्वेश्चन होगा उसकी तरफ भी हम ईज़िली जा सकें। और ख़ुलास मोस्टली क्या होता है पेपर के अंदर वो लिखनी होती है कहानी, तो कहानी लिखते हुए भी आपने ये ट्राई करना है कि जो कम अज़ कम टाइम उसके लिए आधा घंटा बचाना है, मज़मून या कहानी लिखनी होती है तो आधा घंटा उसके लिए भी आपने बचाना है ताकि उसको ईज़िली आधा घंटा पैंतालीस मिनट उसके लिए आपने ये टाइम मैनेज करना है। जो टाइम ऊपर बताया गया है कि आपने किस तरीके से कितना लिखना है, कितना टाइम होगा ताकि आप उसको इस तरीके से मैनेज कर सकें और अपना जो पेपर है ये ना हो कि आपने पेपर छोड़ दिया है, टाइम कम मिला था, तो ये चीज़ें ऐसी नहीं होनी चाहिए। पेपर को उर्दू का स्पेशली पेपर जो है ये लेंथी होता है, इसमें टाइम मैनेजमेंट इसका बड़ा ख़ास ख्याल रखना पड़ता है ताकि कोई इशू किसी किस्म का ना बन सके। तो इस तरतीब को फॉलो करें तो आपका पेपर जो है वो जल्द अज़ जल्द हल हो जाएगा, इसका कोई गलती होने के चांस भी कम होंगे। ओवर राइटिंग से बचें, कटिंग से बचें। अगर कोई मिस्टेक हो भी जाती है तो उसके ऊपर गंद ना मारें, बिल्कुल साइडों पे दो लाइन्स लगा के साइडों पे क्रॉस करें और उससे आगे लिखना शुरू कर दें।